सब्सक्राइब आपके लिए और वीडियो लेकर के आ रहे हैं आप लोगों के लिए तो अगली एक गंटे के अंदर पूरा अटाइड का इंटर्फीस का गूल फीचर को लेगे कैसे सर के डिगरम के जाता है कैसे हम यहां पर सुचेस के वोपर काम कर सकते हैं अलगले के जाते सिंगल लाइड डिएग्रम को कैसे करें तो सारी चीज़ा हम यहां पर कवर करेंगे ओके अब देखिए जब आप आप अगर आपके लाइन बनाते हो तो लेकिन उसके साथ कोई डेटेल अटाइच नहीं है या उसके साथ को स्टेंडर एटाइच नहीं जहां तक बात करें कि अगर जैसे एक्जामपल के लिए यहां पर कोई सीच भी इंपोर्ट कर रहे हैं कोई पुछ बटन लेकर के हैं तो उस एक्यूपमेंट की पूरी डेटेल अवेलेबल होगी चाहे वह उसकी कंपने की मैनुफेक्ट्टरिंग डेटेल हो उसकी एंपियर जो है वो कितना है उसका वोल्टेज रेटिंग केतना है वो सब कुछ हमें उसके अंदर क्लियर होता है आप वहाँ पे ज्यादा फंक्शनलिटी को अच्छे से समझ सकते हैं और रिपोर्ट हमें जन्रेट करनी हो चाहे में एक आटमेटिक सिस्टम करना हो सर्केट डियाग्राम बनाने हो और भी इन जस्ट फ्यू सकेंट्स तो आप वहाँ पे अच्छे से काम कर सकते हैं पूरी प्रफर फेक्शनलिटी के साथ प्रपर डीटिलिंग के साथ और कंप्लीट रिपोर्ट जोनेशन के साथ इसे गंडे के अंदर अगर आप ऐसे बिगनर हैं आपको इतना इडिया नहीं ह जाएगा जहां पर 40 प्लस पूर्स अभीलेबल हैं डिजाइन पर फोफेशनल में पर फोफेशनल का फी पुछ आपको प्रवाइड करवाइब जाएगा प्रिमाउप प्रजेक्ट फाइल का एक्सेस और काफी कुछ चीजें आपके साथ शेयर की जाएंगी लाइब इन लिए प्रवाइब जीट लिगतर सब्सक्राइब लाइब हो हागी तो ऊस्टेटरिकल इंटरफेश पर स्विच्च करने के लिए यहां से वर्क्स चेटिंग सेटिंग पर हैंगे अमक्यों क्यों आतरगेट पर काम करना था मुझा आपकों इंट्रफेश दिखाना था पर काम करेंगे लेकिन आप यहां पर देख पा रहे होंगे कि एसी एडी एन टुडी ट्राफ्टिंग अनुटेशन से लिखा हुआ है एसी एडी और तो कैड फॉर एलेक्सेस करेंगे तो जो लोग इस इंटरफेस के लिए नए है मैं आपको यह चीज बता दूं कि कैसे समझेंगे यहां पर क्या होता है होम पहले भी था अब यहां पर प्रोजेक्ट स्केमाटिक पैनल रिपोर्ट्स इंपोर्ट डेटा हो गया है आप यहां पर देख पा रहे होंगे सारी चीज़ें आपकी यहां पर एड हुई है करना है आप जैसे में एक लाइन जाइक करता हूं अब मुझे इस सर्किल को एक नौन अट रड़ अट्रिकल एंटिटी सब्सक्राइट करना है कि सारी प्रोशेस यह सारे चीज़े में आपको आगे बता रहा हूं कैसे होता है फ़र एक्जामपल मैं अगर यहां पर एक ट् थोड़ा चाइब दे नहीं आप इसको आपको ग्रेट करके दिखाता हूं तो यह मैंने सिर्फ और सिर्फ और बनाया लेकिन यहीं चीज जब मेरे किसी एक्यूप्मेंट में जब और करनी होगी तो उसके लिए मुझे बेसिक्स का ज़र्वत पड़ेगा जो कि मेरे मैं आपको भी बना के दिखाया अब मैं एक बार बेसिक से स्टार्ट करता हूं जैस में काम करने हो यह है मुझे किसी भी तरीके का अगर की सर्किट करते हैं यह काम करना ही काया करना हुत होता है जो अंदर के इंटरनल स्केमेटिक अब नेक्स्ट आप्षिन आता है जो कि स्केमेटिक के बाद जो हम लोग युजर इंटरफेस हाड इंटरफेस देखते हैं वह हमारा होता है जैसे कि अगर हम लोग अपने डे-to-day लाइफ में घर पर देखें तो हमारा एक मोटर प को अपरेट करने के लिए उसके अंदर की जो अरेंजमेंट हो ती है इसे हम लोग स्किमाटिक हो था एक चीजमी क्लियर करते हुँ बिल्कुल से डिटेल हम लोग लेंटर सेक्स्ट्षिन में या वीडिए में लुग कवर करेंगे जहां पर मैं पॉइंट टु पॉइंट चीज़ों को में डीटेल करते पर चलूंगा यह जो भी हम लोग स्केमाटिक डिजाइन करेंगे उसके में चीज़ के अंदर हम लोग पैजल भी डिजाइन करेंगे तो मेरे यह कहना था कि जब मैं आटोकाइड पर काम कर रहा हूं तो हाउ कैना यह अंदर्टर के अंदर यह स्केमाटिक के अंदर के आने के बाद यहां पर आपको यह वायर सेक्षन दिख रहा होगा इंसर्ट वायर वायर नंबर्स यह सारी चीज़ा में अब लोग वन टू इचन एवरिटिंग मैं आपको कवर करूंगा अब देकि जैसे यहां पर वायर लिया तो होता क्या है कि ज इसको हम लोग क्या बोलते हैं WDM का मतलब क्या होता है कि हम लोगने लेटर सेक्षन में क्लियर देंगे फिलाल के लिए मैं आपको यहां से अभी करता हूं और मैं यहां से इसी के पर लेली एक और वायर ड्रॉ करता हूं तो अगर आप लोग देख पा रहे होंगे तो इस गला का फ्रक्राइब कर रहे हैं तो तरीका अब समझते हम लोग की दोनुन defined कि यह वहर था तो आपके समझने के लिए मैं यह बार फिर इसको लॉआ कर देता हूँ आप के लाइन के अंदर आ आने के बादी है क्या एक यह बाएम डिखा रहा है लेकिन जब लोगीgga इस पर काम करेंगे तो AutoCAD क्या करेगा AutoCAD इसको आजा लाइन करेगा और इसको वायर ट्रीट करेगा क्योंकि हमने इस इस पर्टिकुलर आप को वायर कमांड से बनाया अब देखिए वायर को अगर हमने यहां से ओवरलाब कराया आखकर आहांसे इनघ्षयन होगा यहां पर आपको घ्री नयद्हर र defenses नहीं दिक्रकमांसेश सब्सक्राइल कि डिफरेंज बिटून लाइन एंड वायर ठीक है अब अब आपको बता दूँ कि अलेक्ट्रिकल के अंदर क्या होता है सारी एंटिटीज लाइटेड होती है अब मतलब क्या होता है कि जो भी मुझे चाहिए होगा जो भी आइकन मुझे चाहिए होगा जैसे मैं अगर आपको एक अग्जांपल दिखा हूं तो आप वह देख पा रहे होंगे समझ पाएंगे कि मैं कहना क्या चाह रहा हूं मैं है यहां पर देखिए कि यह जो मैंने आपको पीडिया को दिखा रहा हूं तो यह यहां पर यह पुश बटन घैसा दिख रहा है यहां पर यह अगरा दिख रही है यहां पर यह मोटर नेक्मेंटहल हैं到 our ticket electrical के अंदर कि मौझूद है वह किस तरीके से मौझूद होता हैIf All Library के जरए हमंगे यह लाइब्रेडेयरी वहं कोैसी इक्ज़ फिट करने के लिए फिप करने के लिभे करता सह πषब्व हं क्या करने हैं जैसे मैंowPI on सिंबॉल यूज में लेता हूँ अब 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 क्या है यह मैं आपको जब डिटेल में हम लोग स्टार्ट करेंगे एन फ्प के बारे में आपको बताऊंगा कि सारी चीज़ें क्या-क्या होती है तो फिलाल के लिए मैं यहां पर समझाओ पुछ बटन जैसे अगर मुझे करना है है मैं यहां से बिटे और लियां उठाया अब जैसे ही मैंने इस पुच बटन की अन्टिटी पूछ होगा हुग पे इसके लाइन डिस्क्रिप्शन क्या होंगे स्केमेडिक कि लिए है या पैनल के लिए स्क्रिक पर काम कर रहे हो तो यहां पर इंटीग मैं कि होता क्या है अब धैसे कैटलोग डेन में जब क्यान कल रही है यह कोई इνसान इंसान डिमांड करता है तो वह किसी बहmeye कमपने ज्याच से कैटलोग मंगता है अब कैटलोग के अंदर उस पर्टिकुलर और ॐचिय आउप्ट का sister कमपनी का पना हुआ है然后 ऑफ यहां पर यह प्लांग क्यों रखा गया है अब जैसे माल ने यहां पर ब्लांग रखने का रिजन यह होता है कि अगर मुझे अपने अकॉर्डिंग कुछ भी मैनुफक्ट्रर का नाम देना है तो वह मैं यहां पर दे सकता हूं लेकिन अगर मुझे यहां से अगर स्पेसिफाइड इसके अंदर की लाइबरी यूज में लेन यहां पर आपके पास बहुत सारे मिलेंगे अब देखिए मैं आपको यहां पर थोड़ा से इसके दिखा रहा हूं तो सारी चीज़े मैं आपको बताऊंगा इसके के टलॉग नंबर यह हो गया मैनुक्ट्र आपका यह हो गया डिस्क्रिप्शन आपका यह हो गया टाइप आपके क्या है अब जैसे आपको अब का पुश बटन चाहिए आप यहां पर टाइप करें तो आपको मैनुक्ट्र यहां पर मिल जाएगा आपको यहां पर इंसर्ट करेंगे आपके लबरी को एक्सेस करके देगा अब जैसे यहां पर देखिए कैटलोग नंबर है यह कि इसमें कितने कॉंटाक्स कोंटाक नहीं होगा तो नहीं दिखाएगा अगर आपके पास कुछ है पूर आपके पास कुछ और इसम्ब्ली लें तो सारी चीज आपको यहां पर दिखाएगा मैं जैसे यहां से लिए अगर वैसा यहां पर एसेंबली कोड़ हो तो वह आपको यहां पर दिखाएगा जिसे यहां पर इसका इसेंबली कोड़ा दिखा रहा है अभी नेच्ट आता है कि जैसे क्रॉस रफ्रेंसिंग क्या होता है तो यह जब मैं आपको प्रेंट चाहिए में क्या किपन कौन से क्विपन को चाल रखना है अगर इसके और में एक बेसिक साइजमपल दू तो वह इस तरीके से होता है कि अब जैसे घर में में एंस भी जो आती है जहां पर मेरा घर का एक में भी आता है वहाँ पर आपने लिंकंदे से एंटिटी को समझा पाऊंगा होता क्या है कि एक एंसीवी पर फॉल्ट आया आटोमेंटिक लिए दूसरे एंसीवी ट्रिक करेंगी तो वह एक रिलेशन दिखाना टाक्टिकली वर्ल्ड में तो मैं एक लिंक से उसको जोड दिया लेकिन उसको तो शॉट्टर के टर्म से में दिखाना कर से पेरेंट चाल रिलेशन्शिप के जरीए मुझे उसको दिखाना होगा अभी पर एंग्जामपल में आपको यहां पर देख आपको समया पाऊंगा तो अगर यहां पर आप देख पा रहे होंगे कि यहां पर एक लिंक्ड है यहां को एक बर और दिखा देता हूं कि यह देखे हैं यह हमारा ठ्क हमें रिलेशंशिप होता है इस तरीके का सरगिट हमने डिजाइन करना सिखेंगे कि टेंपलेट्ट क्या होता है ओपना बनाएंगे हर ऑगनाजेशन का अपना अपना एक होता है वो template हम लोग कैसे बना सकते हैं उसके बाद detailing हम लोग कैसे करते हैं फेरुलिंग हम लोग कैसे करते हैं अब जैसे एक एक नंबर वायर मुझे दस नंबर पर जोड़ना है तो हमें यहां पर लाटर वगर देना होता जैसे यहां से यहां से कंपोनेंट की में साथ ब्रेकर हैं में साथ कर तूज जिए टूजुल्ट का जो इन है यह आउट किसमें किसमें कनेक्ट होना है तो यह गया हुआ है 302 में आपको बताऊंगा कि 302 के अंदर कैसे जाना है यह सोर्स डेशनेशन आरो होते हैं कैसे हम लोग लेते हैं जैसे क्या होता है जब कोई लेंदे ड्राइंग होता है तो मैं इस इस एंटिटी से इसको जादे नहीं कर सकता यहां माल लेगे यह 202 का जो वायर है वह 302 में कनेक्ट होएगा तो 302 को मैं यहां पर नहीं दिखा पा रहा हूं तो यहां पर मैं सोर्स डेशनेशन आरो में यहां पर दिखाऊंगा यह देखिए फ्रॉम अब बताऊंगा इसके बारे में अंक्वेंट को बताऊंगा कैसे कुपमेंट को लोग यूज में लेते हैं प्रोट्रेक्टिव यूनिट्स हैं फिर मोटर वगरा कैसे हम डालेंगे तो किसी बीव को स्टर्ट करने या सार्किट मन डालने के लिए उसकी जनरल अनुट होती है जैसे उसकी प्रिटेटिव एंटिटीज क्या होंगी किसी मोटर को स्टार्ट करने के लिए क्या चीज चाहिए इस तरह के से हम लोग चीजों को डिजाइन करेंगे तो जो मैं आपको समझा रहा था यह आईकन मेनु के अंदर क्या होता है कि हमारे पस्त। और यहां से यूज में लेट सकता हूं जूँछे किसी यह चाहिए क्या बोलते हैं था उस्टेश चाहिए तो यहां दो रोगरा ले सकता हूं कि मैं आपके लिए इँ तो इन पर आपको चीज़ों को समझेना है कौन्म Mega लगा شकता उसके लिए थोड़ा चाम रहां अपने बेंसिकों हम लोगों को काम करना पड़ा है कि निखा है क्या होता है लुट्रेसरं क्या होता है सुपर पूजिशन थे जो हो गया के विल हो गया यह सारी हम लोग जब डिटेल वीडियो डिस्किप्शन में आएंगे तो वह आपको वहाँ समझाओंगा क्या होता है नहीं होता है जब तक बेसिक क्लियर नहीं होगा आप किसी भी तरीके के सर्कृत को समझ नहीं पाओगे उसकी बिहेवियर को आप समझ नहीं पाओगे अंटिनलेस आप उसकी डिटेल में जाओ तो खेर आज हमारा वो टॉपिक अभी का नहीं है मैं आपको AutoCair Electrical के बारे में बता रहा था तो next जो हमारे पास option आता है वो यह होता है कि किसी भी circuit को हम लोग जब draw करते हैं तो इस AutoCair Electrical के अंदर क्या होता है कि जब भी हम लोग किसी भी circuit को design या drop करेंगे तो उसके लिए मुझे सबसे पहले project define करना होगा अब project define करने के लिए मैं सबसे पहले कि यहां से में open project पर आऊंगा अगर आपके पास कोई open project है अगर आपने कोई project open कर रखा है तो अगर मुझे न्यू प्रोजेक्ट बनाना है तो मैं न्यू प्रोजेक्ट पर आऊंगा यहां पर सबसे पहले आप प्रोजेक्ट का नाम देंगे जैसे मैं यहां पर प्रोजट का नाम देता हूं ठीक है यह मैंने प्रोजट का नाम दिया इस प्रोजट को मैं कहा पे सेव करना चाहता हूं वह आप से डायक्टरी पूछेगा आप वह डायक्टरी दे दे देना फिर यह पूछ रहा है create folder with project name यहाँ पे मैं इस project के नाम से मुझे desktop पे एक folder चाहिए yes मैंने यह कर दिया उसके बाद copy settings from project file यह क्या कहता है कि जब भी आप किसी भी तरीके का नया project create करते हो या नया file बनाते हो तो आपको कहीं ना कहीं से एक settings copy करनी होती है तो चुकि आपके लिए आप लोगों के लिए यह सारी चीज़े नहीं है तो आप यहाँ पर एक by default nfpa demo यहाँ पी अगर आप देख पा रहे हैं nfpa demo से यह सारा project file की settings copy करेगा next time से जब भी आप अपना settings वगर चेंज कर लेंगे आप अपने भी यहाँ पर browse करके वह डाल सकते हो next option आता है यहाँ पर description की प्रजेक्ट की description में कहा लाइन 1 में क्या डालूंगा लाइन 2 में क्या डालूंगा यह भी एक बहुत ही important parameter है कि description हमें डालना क्या-क्या होता है कि एक project के अंदर जब भी मैं project को create कर रहा हूं उस project के अंदर मुझे क्या-का चीजें required होती है क्या-का information मुझे दिया जाता है तो यह भी हम लोग detail वीडियो के जरीए हम लोग इसको पढ़ेंगे क्या होता है इन reports का मतलब क्या होता है कि इस line 1 को हमको report में लेना है या line 8 को हमको report में लेना है या नहीं लेना है तो यह सारी की मेरा बन के आ गया पिटिस कार्थ के नम से अबहरे तक यह सिर्फ और फट्रजेक डिस्क्राइब हुआ है अब जब भी मैं इस पर प्रोजेक्ट करूद करूंगा उस प्रोजेक्ट पर काम करने से पहले मुझे को सेटिंग्स बनानी होंगा जैसे से सेटिंग्स में आते में कहां से access करूँगा यह देखिए यहां पर install libraries है हमारे पास कुछ तो जब भी आप AutoCAD electrical install करेंगे तो वहां पर मैं आपको installation videos में बता दूँगा कि कौन-कौन से system मुझे install करना है हलां कि यहां पर हम लग सारा ही लेकर चलते हैं ठीक है यह schematic libraries होगे अब आता है यहां से schematic icon menu file अब होता क्या है कि जो भी आपने लाइबरेरी लिया है जैसा फॉर फॉन example आपने यह लाइबरेरी लिया है या यह लाइबरेरी लिया है तो इस लाइबरेरी के अंदर क्या है कि उस equipment की detail है लेकिन वह equipment real world में या AutoCAD के designing में दिखेगा कैसे तो वह मैं यहां से एक .d80 file होता है डेटाबेस होता है वह यहां पर भी automatic वह ले लेगा तो यह दो schematic के होते हैं दो panel के होता है अब देखो पैनल के लिए भी automatic यह जो हम लोगों ने उसके बाद catalog lookup preferences यह सारी चीज़ों में आपको data description में बताऊंगा components आता है इस project के अंदर जो भी हम लोग component वकर यूज में लेंगे तो उसकी tag format क्या होगी मिंसी इसकी फैमिली को हम लोग define कैसे करने तो उसकी syntax होती है परसंट परसंटें परसंटेंट परसंटेंट इस फ़र फामिली एंपर संटेंट इस फॉर नमबर अगर आपको यहां पर अगर मैं आपको दिखाया था यहां पर जो साकिर ब्रेकर या जो पुछ बटन या एक्स इस तरीके से वाइड नमबर का फॉर्मेट हम लोग क्या रखेंगे स्टाइल से हम लोग क्या रखेंगे अगर वायर हम लोग जंक्शन से लिए रहें तो डॉट से दिखाएगा यह सारा हमारे पास टाइप से तो यह सारी चीज़े में आपको आगे बताऊंगा अब देखिए इस प्रोजेक्ट के अंदर ड्राइंग फॉर्मेट क्या होता है हाला कि हमारे पास जब मैं इसके अंदर काम कर लूँगा यहां सोके कर लूँगा तो यह मेरी अभी फिलाल के लिए मेरा पीटे स्कैट के यह今日 हम यही होता है कि हम इसके अंदर इसके अंदर आनगे असंदर न हो टरूट करें कि अब इसके अंदर आन को आइक बालों यह और चे-डिक रहे हैं इस आइकन मेनु के अंदर यह जो आइकन सबने हुआ नहीं हर点 इसके की पहुत Ship रहा था यह देखें सब्सक्राइब करते हैं कि लिए हम लोग करते हैं कि लिए हम लोग की आउट्पुट किस पॉइंट पर जोड़ना है यह हम लोग इसलिए यह यूज में लेते हैं इसको लाडर सब्सक्राइब अगर आप देखेंगे तो यहां पर इंसर्ट लाडर एक्सट इसलिए लाडर चाहिए शारी चीजह में आपको बीटल डिस्किप्शन में क्लियर करूँगा अब आते हैं हम लोग यहां पर किसी भी प्रोजेट को एगर आक्टिव करना है तो उस्पे मुझे डबल क्लिक करना होगा अभी यह यहां पर यह अक्टिव प्रोजेक्ट है आपको जो भी नाम रखना है आप वह इसली यहां से ड्राइंग का नाम रख सकते हैं ठीक है अब जैसे इस ड्राइंग का मैं मान लिजिए द्रोंग वन इसकी टेंपलेट आप आप कहां लोग है दिफित फिर से लेगा लोकेशन कहां से बना चाहते हो अभ यहां पर देखे वु डिस्क्रिप्शन वोगरा फिर मांग रहा है अब आता है यहां यहां से प्रोजेट कोड आप जिस भी प्रोजेक्ट पर काम करेंगे उ 001 लेता है अब installation code होता है होता है कि बहुत बाहर ऐसा होता है कि एक ही टाइप का मशीन यूज कंपनी ऑगनाइजेशन बनाती है लेकिन उसका इंस्टालेशन साइट के अकॉर्डिंग वेरी करता है तो हम लोग क्या करते हैं इंस्टालेशन के लिए हमें इंस्टालेशन के लिए हमें इंस्टालेशन कोड चाहिए होता है अब आता है यहां से शीट वैले जैसे फॉरन एक्जांपल यह मेरा पहला अनौबर वन कि दिए यहां से सकते हो यहां सोके करोगे ते इसके अंदर एक बन क्या जाएगे अगर आपको शेज़े करनी है कि अई यहां से आपको डालग बॉक्स खुल के आएगा यह देखो ठीक है इस तरीके से हम लोग वापिस इसको बना सकते हैं यहां सोगे अगर आपको कोई प्रॉप्रेटिस वगर चेंज करना में आपके कर दोगे अगर चेंज किया जाएंगे एक इसमें समझने लाइक चीज क्या ह अगर अभी तक देखी जैसे मैंने इसके अदर ड्राइंग एड किया अब यह अपडेट नहीं हुआ अब अगर मुझे एक और ड्राइंग करना जो कि मैं अभी आपको बताऊंगा टेंपलेट टेंपलेट के अंदर क्या होता है कि आप ब्राउज पर जाओगे आप अपने अज़े जोंख किये हुए हैं जोगी इस आहाँ डिया डिक्स्रिप्टिप्शने में बताऊंगा किसी फेल बनाते कैसे यह त्युक्कि हमारे पास बनेखी टेंपलेट से निक feelings आपको करता है यहां साथ है यहां से लेट कर सकते हो या आप खुद का भी टमट्रेट बना के इस डारेक्टरी पर सेव कर लेंगे यह को इतना लंबा डारेक्टरी पर आपको सेव करना होगा इस फाइल केशन पर जब भी आप यह अगर आपके पास खुद का यह बना है तो अब यहां पर भी आपने सेव कर रखा है वहां से भी आप इसको कर सकते हैं इस तरीके से हम लोग यहां पर ड्राइंग एंड प्रोजेक्ट बनाना सिखते हैं उसके बाद जो सबसे इंपर्टन पारामेटर होता है कि हम लोगों को निया सब्सक्राइब करना है उसके अंदर हमें यहां आपको दिखाता हूँ, आप सबसे पहले एक टैम्प्लेट लिया, यहां पर सिश्टम्व सिस्टम है यहां पर सिस्टम बनांगा लूगा लेकिन सबसे पहले चैन्ल मिया अब तो remains ऐसे डिख्यूबमटर बलूँगा जैसा यहां सब सрахण तो चीजें बनके नहीं आएगी अब लाडर का स्वेसिंग्स क्या रखना है विट क्या रखनी है सारी चीजें आप नम्बरिंग असे इस तरीके से नम्बरिंग स्टार्ट कर लेता हूं अब चुकिए यह एक लैडर बना हुआ तो मैं यहां से नोबस कर दूंगा कि करूंगा यहां पर देखिए सिर्फ आसे नंबर्स आगे मेरे पास चुकि यहां पर 17 तक था पर 18-20 अब अगर मुझे माल ली इसको एक दो तीन चार पांच करना यह डिटेल तरीके से मैं आपको बताऊंगा कि इस लैडर को भी अप्ट को लिए उन सब चीजों को भी हम लोग एडिक कर सकते हैं लापने के बाद अगर हम को संगल लेंगे संगल बारत अगर यह मैंको मैंटिपल बस बस लेंगे नंबर्स थ्री लेना है मया से सỏi मैं दो यहांसे कौनेंट वाला सेलेट करूंगा मैंने यहां से वाइड ले लिया अब मैं यहां से अगर कोई भी एक एक्जाक्ट एक्विप्मेंट जैसे मुझे यहां पर एक फ्यूज होगरा लगाना है जो भी आपको लगाना आप एक फ्यूज लगाया अब इस फ्यूज करें को आपको इसके लाइन की दिस्क्रिप्शन प्रोजेक्ट से उठानी है तो आप यहां से उठा सकते हो या अगर मालिज आपके इस प्रोजेक्ट के अंदर दस ड्राइंग आप बना रहे हो तो उस उस पर्टिकुलर चाहिए तो आप ड्राइंग को जाके सेलेट कर सकते हो अब इसका लुक अप में जाके मैं फ्यूज का दिस्क्रिप्शन वगरा देख सकता हूं कि मुझे बुस्मेन का फ्यूज वगरा चाहिए जो भी आपको कैटलोग लेना है आप यहां से आपको पिंस वगरा का डिफि रिक्वार्मेंट नहीं है मैं आपको से लेने के लिए आपको समझा रहा हूं तो इस तरह जैसे ही आप यहां पर कंपोनेट इंसर्ट करेंगे लिए वायर ब्रेक ले लेगा लेकिन यही चीज़ अगर आप आप आटकेड में प्लेन आटकेड में करते होते तो आपको अगया अभु द्लॉं migrate टरुमेंट नहीं होगा नी चर shopping करना अब अब पर मुझे आंदर बनाना होगा मेरी चैलेंजेस बहुत जाता है अगर एलेक्रिकल सर्किट को ड्राव या ड्राव्ट डिजाइन करता हूँ हलांकि टुदे ड्राफ्टिक मॉडूल अटकेट भी है जैसे कि आप जानते हूंगे ज़ो लोग नहीं जानते हैं उनको पता दू आपकेड बेसे के लिए टूडे ड्राफिंग मॉडूल ह लेकिन चुकि एडवानस में जैसे ओट करिये मेकनिकल अडवांस होता है। तो उसके लिए क्या होता है कि कपलेटली हमारे पास लाइबरेड और यॉसलिक्स करना होता है他们 यह और इसका रिक्वार्मेंट क्या पड़ता है इंडर किसी भी तरीके का आटोमेशन यह किसी भी तरीके का मुझे सर्कृत डिजाइन करना किसी पैनल का या किसी भी एक्स वाइट करीके से हमें करते हैं ओट्रेट का रिक्वार्मेंट पड़ता है जहां पर हम लोग कॉंप्लिट फैरिवलिंग का कॉंप्लिट लीडर का कंप्लिट सिस्टम का हम लोग डिजाइनिंग करते हैं विद इच एन एवरी कंसेट तो मैं आपको हर एक तूल को यूज करना बताऊंगा विद इं को यूज में हम लोग ले सकते हैं जैसे फॉर एग्जामपल अब नेक्स एंटिटी आता है जो कि अच्छा चीज है वह यह है जैसे मैं आपको दिखाऊं ले समाल ने यह मेरे पास कोई हमने बना रखा है अब इस सर्कीट का मुझे एक अलेक्ट्रिकल ऑडिट करना है अलेक् किसा कमपोनेंट कहां है या किसी तरीके का कोई वाइलिंग नंबर मिसमाच नहीं हो गया या कहीं कहीं टर्मिनल पर चूट नहीं गया है ठीक है तो यह ओटकरड के पास यह ओप्शन रहता है यह फीचर है और अपना अलेक्ट्रिकल ऑडिट कर सकते हैं आप रिपोर्ट मे जाएंगे रिपोर्ट में जाने के बाद यहां पर देखे रहे होंगे अप अपर अप्शन आता है तो मैं यहां पर अपर अपर आप लोग इसको देखेंगे यहां पर लिखा हुआता है कि डिटक्स प्रॉब्लम रिलेटेट टु वायर्स एंड कमपोनेंट्स और डिस्क् अंदर एक ड्रॉब्डाउन मेन्यू आता है इसको शॉट पॉप मेन्यू बोलते हैं और इसका यह लॉप मेन्यू अगर फिर भी आपको इसका डिटेल डिस्क्रिप्शन चाहिए हो तो आप किसी भी एक्विप्मेंट पर चले जाना किसी भी आइकन पर चले जाना इसे दे और दिखा रहा था है इस पर गया इस पर आया अगर और बी डिटेल डिस्क्रिप्शन चाहिए तो एफ़न प्रेस कर दो आपको इसके बारे में हर एक चीज बता देगा क्या होता है नहीं होता है अब यहां से मैं यहां से अलेक्ट्रिकल और पर क्लिक किया तो एक मेंट एट सेंड अभी चुकि यह पीटीएस कैट डॉट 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 ही मेरा एक्टिव प्रोजेक्ट है तो चुकि वह आप दिखाएगा नहीं तो मुझे उसके लिए सबसे पहले इसको एक्टिव प्रोजेक्ट करना होगा ठीक है अब आईए रिपोर्ट के अंदर अलेक्ट्रिकल डॉडिट में आते हैं अब यहां पर अपर अपको दिखाएगा वाला राइट क्योंकि यह बना अब आता है कि इस पूर्य प्रोजेक्ट के हमको अलेक्ट्रिकल अड़िकर करना है या इस पर्टिकुलर एक्टिव डॉइंग पर करना अगर प्रजेक्ट पर करो तो 54 इस दिखेंगे अगर आपको सिर्फ एक्टिव ड्राइंग पर करना है तो आपको 17 इस्यू क्या है भाई साब तो वह में हम लोग यहां से इस तरीके से अब 17 इस्यू मेरे पास क्या-क्या है फोड़ा सा मैं इसको यहां पर जूम कर लेता हूं यह जूम ना भी करो तो भी आपको आप जिस भी इस्यू पर क्लिक करेंगे उस इस्यू पर आपको लेंगे जैसे डिटेल पर आता हूं मैं अब जिस यहां पर लिख रहा है इस्यू टू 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 अनकनेक्टेड वायर्स ड्राइंग नंबर डेम जीरो टू लोकेशन यह अब यह ऊस्यू टू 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 रहले जैसे हाँ दिखा रहा होगा इसका सोर्स कहीं है ही यह सर्कीट अपरेट होगा यह कहां से होगा इसकी लायन्स अपलाई क्याστ 152 0 e2 잡ी यहां पर दिखा रहा है कि य行 अनकनेटेड वाइर से ठेक है कमपोनें टाग लड जैसे माल ने इस पर्टिकुलर एंटिटी पर जाना है इस पूरे एंटिटी को सेलेट करें हम किसी पर ड्राइंग पर कहीं पी रहें और सिर्फ गोटू करूंगा तो वह आटोमेटिकली यहां पर लेकिया जाएगा अब जैसे यहां पर दिखा रहा है यहां पर क्रॉस दिख अगर हमारे पास कुछ ऐसे option है तो अब जैसे कंपोनेंट नू कनेक्शन है इसमें कनेक्शन नहीं सेलेट करके गोटू करेंगे इसमें दिख रहा है अब क्या फॉल्ट आ है वह हम लोग आगे देखेंगे ठीक है को कनेक्शन कहां साना है क्योंकि में रिसेप्टिकल है यह जो कि यहां पर मेरे पास है नहीं इसलिए आप यह फॉल्ट दिखा रहा है इस तरह के से हम लोग किसी भी ड्रॉइंग के अंदर एलेक्ट्रिकल अडिट कर सकते हैं प्रोजेक्ट वाइज एक यूएस्पी है ऑटकाट एलेक्ट्रिकल का जो की ऑटकेड में आपको यह सार कि अगर मैं नॉर्मल ओटकेड पर काम कर रहा हूं और नॉर्मल ओटकेड मुझे यहां पर एक मोटर दिखाना है मुझे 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 मोटर दिखाना है जैसे चुकि यहां पर आप देख रहे हूं यहां पर भी एक मोटर है ठीक त्रीफेज मोटर मुझे बनाना ह तो अब उस थ्रीफेज मोंटर को जो मैं बनाऊंगा ती एक यह टर्मिनेल में दिखाऊंगा कि अज़िए यहां से मैं फिर टेक्स्ट लोगा लेकिन अभी यह जो मोटर हमने बनाया है यह हमारा नॉन ओटकाड इलेक्ट्रिकल एंटिटी ही है तो चुकि हमें यह सिंबॉल बिल्डर का रिकॉर्मेंट क्यों पड़ता है आप यहां पर देख पा रहे होंगे सिंबॉल बिल्डर तो आगे बताऊंगा इसको में अब होता क्या है कि जब कभी हम लोग किसी भी तरीके का मॉडूल डिक्सक्राइब करते हैं या मॉडूल बनाते हैं तो सिंबॉल बिल्डर का रिकॉर्मेंट क्यों पड़ता है कि कोई जरूरी नहीं है कि यहां पर जो हम लोगों ने आइकन इस्टॉल किया है या बाइडीफॉल तो कभी कवर्स रिकॉर्मेंट पड़ता हैं कि जब मुझे यहां पर मेरे रिवार्मेंट के अपार रहा है नहीं मिल रहा है तो हमें वह इकन बनाना पड़ता है और आइकन बना कि हमें डालेक्टरी पर सेव करना पड़ता है इसलिए हमें सिंबॉल टूल का रिक्वार्मिन पड़ता है अगर यही चीज हम लोग नॉर्म और आटकेट के अगर बात करूं जो लोग जानते होंगे वह ब्लॉक बनाते होंगे इस तरीके से आप में आटकेट एलेक्ट्रिकल पर जब यह ब्लॉक आप इंसर्ट करा होगे तो यह आप से पूछेगा टर्मिनल आप से पूछेगा यह कौन सा कैटलोग है इसका मैनुफक्ट्रर कौन है इसका रेटिंग क्या है यह सारी तीचा आपको आपकर डिफाइल करना होगा तो प्लॉक का इंटरफेस होता है जैसा हम लोग देखेंगे यह सारी आप्षेंस आपको वापिस से रिवाइज होगा सिंबल रखते हैं जब आप ब्लॉक बना लेते हैं उसको एडिट करना होता तो यह तो डबल क्लिक करते हैं या सेलेक्ट राइट क्लिक और लॉक एडिटर तो यह जो इंटरफेस आपका खुल के आ रहा है यहीं इंटरफेस आपको वहां पर भी काम आएगा यह सारी चीज़ें आपको अगर नहीं पता है तो हम लोग डिटेल डिस्किप्शन में जब स्टार्ट करेंगे लेक्शर तो उस टाइप हम लोग इसको लेते वह चलेंग है ठीक है तो फिलाल मैं आपको समझाता हूं कि यहां से और टेकर सिम्वल और एल्ट्रिकल केंदे सिम्वल विल्टर हम लोग कैसे यूज मिलेंगे यहां पर आप्शन आता है ब्राउज अन्नेम सेलेक्ट हम लोग अभी तक सेलेक्ट नहीं किया है अब आता लेडिपाथ अगर आट्रीट टेंप्लेट जहां से अपने लेना है तो आपका से निकलं है यह बाइदेफोल का बात है आप बना रही हो म्यें हो इसको अब बनारे बना मोड़ायं के लिए यह यहां से सेलेक्ट औबजेक्ट करेंगे चुक्ति यह अलरेडी ब्लॉक बना हुआ है इसको लोग ब्लोक से नमल और देख्ट पर ले आते हैं अब निम्रा यह नॉर्मल अब्जेक्ट पर आगए है कि तो तो यहां से सिंब़ॉर टूल पर आता हूँ अब सिंब़ॉर टूल पर आने क के बाद कि यहां पर आप लोग देख पारे होंगे तो यहां से हम लोग करेंगे मोटर और और अब करेंगे इसको जैसे ही आप यहां से ओके करेंगे तो आपके पार यहां पर एक और आप्शेंज ओपन होके आ जाएगा कि टाइग वन क्या रखना है ठीक है इसारी चीज़ें लोगों ने देखा था रेटिंग निसी क्या होगी तो यह सारा अप्शेंज यह सारा एंदर इंसर्ट करना हो जैसे यह टाइग मुझे यहां पर आप्शेंज आता है इंसर्ट यहां पर यह प्रॉफर्टीज यहां पर एडिट कंवर्ट टैक्स टेक्स्ट इस सारे चीज़ें मैं आपको डिस्क्राइब करूंगा जैसे मुझे यह टाइग वन इंसर्ट करना चाहता है तो जिस जिस एक्प्मेंट को आप इंसर्ट करते हो चलेंगे वहां पर लाइख देंगे हांफे हाइट में इसकी हाइट कितनी यह फ फहलु चेक कर लें आपप हीकिए यसकी हैट है दो इसको भी घ्रण झालकरना होगा कर दिया ओके किया इसको सवीट करेंगे है कि इसके बाद इसको भी हमें चेंग्ज करना होगा हम लोग यहां से इसको सवीट करके घर डाल दिया तो इस तरी कि आपको जो जो एक्रीड चाहिए आप यहां से फैमिली अगर लेना है फ् semilis हैं पर निच्वार्ण का यहां रिक यां पर यहां ुआँ गर नहीं करेंगे यहां पर आपको दिखाएगा यहां आएगा इस तरी के सद्विए मैं आपको दिखाऊंगा यहां सामतों आप चेक भी कर सकते हैं कि कहां पर आट्रिब्यूट्स आपका गरबड चल रहा है अगरेक्ष ओप्शन आता है इसको डिस्क्रिप्शन इंसर्ट करना इस प्रेंसर्ट करना इंस ट्रूफंट करना कि इस्टॉलेशन कोड चाहिए लोकेशन कोड चाहिए नहीं तक हो गया फिर उसके बाद आता है यहां पर मेरे पास रेटिंग वगरा कि रेटिंग क्या रखनी है आपको इसको आड़ करना है रेटिंग वन यह सारी चीज़ें हम लोग इसके अंदर आड़ कर सकते हैं उसके बाद नेक्स्ट आप्शन आता है वायर कनेक्शन आप जो इस मोटर को वायर कनेक्शन करोगे इस मोटर का टर्मिनल दिखाना होगा आपको तो अब वो टर्मिनल अगर लेक्सेंट आप ड्राउप्ड ना आते हैं यहाँ अपके पहले कहा देना चाहते हो पहले में यहाँ प्रेंतलोग और इसको यहां दिखाना चाहता आउच snip जो यह मोटर हो गया इस तरीके से हम लोग इसको यहां सब क्लोग एडिटर करें है अब यह मेरा एक कंप्लीटली नॉन ओटेकड एलेक्ट्रिकल एंटिटी से अब यह मेरा ऑटेकड एलेक्ट्रिकल बन चुका है ओके करोगे इस अब पूछता है दूए वांट टेंसर्ट शिंबल आफ्टर क्लोजिंग डब्लाग एडिटर यहां से रियस करोगे तब देखो यहां पर वह आप से इंसर्शन पूछ रहा है अब जहां पर इंसर्ट करोगे देखो अब यह और मोटर नमबर इतना होगा अब आने लगा इसको यहां से स्केमेटिक पर आता हूं और इस मोटर को मैं यहां से राइट क्लिक करोगे तो इस तरीके का एक अप्शन आएगा अब इस अप्शन को मैंने स्लेट किया करने के बाद यहां से राइट क्लिक करने के बाद यहां से मूव कंपनेंट करता हूं इस कंपनेंट को मैं मूव कराके यहां से यहां पर लाता हूं हम से अपडेट होगा धशित मिना पिलाल अपडेट बंड करता हूं यहां से नोभी टैग करता हूं और करता हूं किृ करते कर अ है यह लड़कलर रापर करता है एक है कि और इसमें के सामने कहीं और करेंड होगा ही नहीं जब भी किनेट होगा इसी टर्मिनल पर खोगा इस फाले पे लेता हूं और इस उसके लिए यहां पर हमने लगा दिया अब इस मोटर को स्टार्ट गया करने प्रोटक्शन के लिए अगर आपको जैसे सब्सक्राइब कर लगाना है तो आप वो फिजली इसके लगा सकते हैं वह आपको आपके साफ से केडलाग नमर पुछेगा इस तरीके से हमें किसी भी नॉन और अट कर सकते हैं यह आपका सेकेंड यूएश्पी है से मौल बिल्डर का और टाकर का सब्सक्राइब थर्ड ऑप्शन अगर हम लोग देखें सब्सक्राइब क्या काम करता है जैसे अगर आपको आपको अटोमेटिक ली एक सर्कृट डिजाइन करना है जहां पर मैं अपना जो ए सब्सक्राइब करेंगे अगर मैं यहां से इंसर्ट करता हूं अगर मैं यहां से इंसर्ट करता हूं अगर आप देख पा रहे होंगे चीजे रेंडर हो रही है इस तरीके से हम लोग एक अटोमेटिक ली ड्राउन सर्कृट को रेंडर करके इसके अंदर हम डाल सकते हूं अगर अगर सब्सक्राइब करने लेगे यह सारा चीज पहले से ही डिफाइन हैं अगर मैं खूद करना चाहता हूं रहो को औंपक्षियर करना शाद कहां। यहां से कंफिुर करूँगा और देखिए मैंनने यहां पर में इसको इसको करता हूं। जैसे आप कंफिझर करेंगे यहां पर आफ का و случаев i Freedom मोंटर सेट अप में आपको कौन के टाइप का मोटर लेना है सिंखरन ख्र menor लेना है यह सिंग लेना है दोकि क्या होगा पिशन यूझे क्या रखेंगे उसकी वोल्टेज क्री होगी टे vors पेज क्या होगा फेश के कौन होगा तो तो आपके पास यहां पर नहीं आ रहा तो यहां से भी सर्च कर सकते हो तो वापर से आपका वही चैटलोग ब्रॉजर खुल के आजाएगा अगर आपको यह वाला कैटलोग का चाहिए आप इसक्राइब इसक्राइब करते हैं जैसे फ्यूंज हो गया सकते हो अपके पास नहीं तो यहां सब्सक्राइब कर सकते हो सब्सक्राइब ले सकते हो आप कंट्रोल ट्रांसरमर वगर्द जो भी चाहिए आपको यहां से ले सकते हैं अगर्ण के लिए कंशेप्ट यह लगाते हैं इसके अंदर हम लोग पिलाल एक्जाम्पल के लिए यह वाला यूज में ले ले लेते हैं जो भी आपकोगा से इसको इसली ले सकते हैं और समय कर देखिए कि अब यहां पर फॉल्ट क्या आया था हम लोग सारा सब्सक्राइब कर सकते हैं तो आप किसी भी तरीके से कोई भी चीज नहीं कर सकते हैं आपको बेसिक नॉलेज होना चाहिए कि कौन सब्सक्राइब क्या होगा तो इस तरीके से सब्सक्राइब कर सकते हैं यह ग्यां और इस पी अड्वानटेश था सब्सक्राइब कर और इसके अंदर सब्सक्राइब कर सकते अगर आपको पढ़ना है तो मैं आपको इन डिटेल लेक्षेस में सारी चीज़े बताऊंगा कि यह मोटर स्टार्टर सेंगल करें यह पहले सबनी बनाई सब्सक्राइब आप देख रहोंगे तो बिल्कुल सेम जैसा लग रहा है तो इस तरीके से भी हम लोग से बीडेल से इंशर्ट कर सकते हैं और इंसर्ट से साके से भी हम लोग चीजों को डिजाइन राफ कर सकते हैं तो यह और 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 ही duable करें अंदर कैज अंदर हम लोग पढ़ेंगे। हम से लबस के अंदर घई कहलेंग्हाल मिलें सकते हैं आप और अंदर क्या क्या और प्रॉयख चीजति सकते हैं एडिटिंग ऐतज होती है आप雨 ऐ़ मीटकow करना पैनेल पे काम करना आप अगर आपको पैनल की अगर बताओं तो आप यहां पे समझ पाएंगे फिटेजिसे आप सकी माटेट है आप switchedNote के अंदर इस ही का पैनल देखेंगे आप यह पैनलיד हमारा कुछ इस तरह किसी दिखता start file के मतलब क्या हुथा कि हाइअ कि हाट इंटरफ़ेस मुझे क्या-क्या चाहिए कि मिन इंटरफेस को एक्टिवेट केеся में हमिन इंटरफाइस की इंट्राक्षन के लिए में लेना है जैसे अगर मैं यहां पर कोई पुछ बटन यूज में लिया हूं तो उसका डिटेल मुझे पैनल के अंदर भी देना होगा सेम कैटलोग नमबर का क्यों तब यहां पर वह पंचेज बनेंगे तब ही वह यहां पर होगा तब ही वह सुचेज यहां पर लगेंगे या तो इस तरहएं से सप्टेंगे सांत के साथ हमनों पीपैन्स के एसके अंदर एंड़ करते हैं तो सारी चीजें हम लोग इसके हंदर सिखेंगे अब रिपोर्ट करूँ अगर मुझे बिल आफ मिटरल निकालना है तो अक्टिव द्राइग का निकालना है या प्रोजेट वा तो इस तरीके से हम लोग किसी भी ड्राइंग करने चीज़ों को सिखते हैं कि आप लोगों को यह वीडियो समझ में आया हूँ डिटेल डिस्क्रिप्शन के लिए हम लोग डिटेल वीडियो पर मिलते हैं तब तक के लिए थैंक यू झाले लोगोगों करने परो इंक वीडियो डेप्टा रहाँ झालेका रहाँ कैसे हम लोगों कि अपिताशन के लिए हम लोगगों को सिखते हैं कि उना व्पार को इसके तूस्चर को बहुत हैं झाल झाल